सबसे इंपॉर्टेंट है वो यही है। शशि थरूर को दोस्तों यहाँ पे नियर बाय एक हजार के आसपास वोट मिले, टोटल वोट थे नौ हजार, साढ़े नौ हजार के आसपास, जिसमें साढ़े सात हजार, आठ हजार जो है वो मल्लिकार्जुन जी को मिले हैं, है ना। अब इसमें किस किस ने वोट डाले, जनता वोट नहीं डालती है, मतलब जो जो कांग्रेस के मेंबर होते हैं ना, ओके, अपने एक सेलेक्टेड इनके पूरा का पूरा पैनल होता है हर एक स्टेट के अंदर सिटीज में, तो वही लोग जो है इनके जो प्रॉपर मेंबर होते हैं वही यहाँ पे वोट है जो कि कर पाते हैं, तो उन्होंने यहाँ पे वोट है जो कि किए हैं। ठीक है गाइस, चलिए, और बहुत सालों के बाद में मतलब ऐसा हुआ है, 24 साल के बाद में ऑलमोस्ट ऐसा हुआ है कि कोई नॉन गांधी है जो कि आईएनसी का प्रेसिडेंट बना है। अच्छी बात है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जो है ना वो सिर्फ एक फैमिली के लीडरशिप नहीं चलनी चाहिए, अलग-अलग लोग जो भी हैं वो उनके वोट होना चाहिए, कौन से पार्टी के कार्यकर्ता किस में बिलीव करते हैं, किस लीडर में बिलीव करते हैं, उनको वोट डालना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन जो है वो दोनों ही कोई खास नहीं थे। शशि थरूर वैसे तो खैर बहुत ही जबरदस्त पर्सन है, बहुत ही इंटेलेक्चुअल है, लेकिन पॉलिटिक्स की, इंडियन पॉलिटिक्स की बात करें तो इतना आ, हिंदी भाषी ज्यादा नहीं है, तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है। दूसरी बार बात करें तो मल्लिकार्जुन जी की, तो यार इनकी एज है 80 साल, मतलब 80 ईयर के अंदर अगर आप किसी 80 साल की उम्र के आदमी से ये उम्मीद लगा रहे हो कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को रिवाइव कर देगा, तो थोड़ा सा मतलब ये ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो जाने वाला, हो जाने वाली बात है। देखते हैं आने वाले दिनों में खैर वैसे क्या होता है। सबसे पहले बात करें तो जब आईएनसी का फॉर्मेशन हुआ 1885 में, तो कांग्रेस का फॉर्मेशन जब हुआ था ना एक्चुअली, तब हुआ था कि कुछ एक ग्रुप बनाया गया था एक सिर्फ, जो कि क्या बोलते थे कि किसी भी मुद्दे के ऊपर चर्चा करने के लिए, कोई भी देश में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है ना, सोशल मुद्दों के ऊपर चर्चा करने के लिए ग्रुप बनाया गया था। धीरे धीरे करते करते पॉलिटिकल ग्रुप बन गया। 1885 में बॉम्बे में पहली बार डब्ल्यू सी बनर्जी प्रेसिडेंट बने और पहला सेशन 72 डेलीगेट्स के द्वारा बॉम्बे के अंदर है जो कि अटेंड किया गया, है ना। उसके बाद दादा भाई नेहरू जी बने, उसके बाद सब फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट बने आपके तैयब जी, फर्स्ट इंग्लिश बने जॉर्ज यूल। तो ये चार तो आपके पेपर में पूछते ही पूछते हैं, समझ गए, चार तो पेपर में आते ही आते हैं, तो ये तो आपको रटे हुए होने चाहिए। समझ, उसके बाद में आपको और याद करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। उसके बाद में आपको याद करने की जरूरत है 1896 में। 1896 में क्या हुआ था कि जो हमारा नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम, है ना, जनगण मन से पहले वंदे मातरम आईएनसी की कॉन्फ्रेंस में गाया गया था। तो फर्स्ट टाइम जब वंदे मातरम गाया गया था वो 1896 में गाया गया था, कैलकाटा के अंदर वो कॉन्फ्रेंस हुई थी और सयानी जी दोस्तों उस टाइम पे प्रेसिडेंट थे, तो ये मैटर भी जरूरी है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों जो कि 1905 की, 1905 में पार्टीशन हुआ था, बहुत ही बड़ा इशू है, याद है आपको, पार्टीशन हुआ था। तो उस टाइम पे 1905 में बनारस में ये कॉन्फ्रेंस हुई थी जहां पे गोपाल कृष्ण गोखले दोस्तों हमारे प्रेसिडेंट बने थे आईएनसी के, है ना। और ये ठीक है काफी रिसेंटमेंट, काफी गुस्सा है जो कि उस टाइम पे आ, पार्टी के द्वारा दिखाया गया था। उसके बाद स्वराज वर्ड जो ऐड किया गया पहली बार, वो दादा भाई नेहरू जी की अध्यक्षता में कैलकाटा में 1906 के टाइम पे किया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपको मालूम ही है नरम दल और गरम दल के बीच में दोस्तों लड़ाई हुई थी, जूते चप्पल टेबलें तोड़ी गई थी।
तो उस टाइम पे 1907 की ये बात है, सूरत के अंदर ही कॉन्फ्रेंस करेंगे, है ना। और यहाँ पे घोष साहब है हमारे, रास बिहारी घोष, वो वहां पे प्रेसिडेंट थे और पार्टी स्प्लिट हो गई थी दो पार्ट में, एक्सट्रीमिस्ट एंड मॉडरेट, नरम दल और गरम दल, है ना। अब ऑब्वियस बात है, गरम दल वाले काफी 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 लड़ाई हुई थी उस टाइम पे। 1908 की बात करते हैं, फिर क्या हुआ नेक्स्ट टाइम पे भी वापस से ये तो सेशन जो है वो कैंसिल हो गया था लड़ाई होने की वजह से। फिर 1908 में मद्रास में वापस से हुआ, सेम प्रेसिडेंट बने। उसके बाद में मदन मोहन मालवीय का भी पूछ लेते हैं कई बार पेपर में, तो लाहौर के अंदर वो प्रेसिडेंट बने 1909 में। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 वाला इन्हीं के टाइम पे आया था, इंडियन काउंसिल एक्ट। फिर बात करते हैं जनगण मन की। हमारा दोस्तों नेशनल एंथम पहली बार गाया गया 1911 के अंदर, अगेन कलकत्ता के अंदर भी हुई थी, लेकिन यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन है, बिशन नारायण धर, ये भी ध्यान रखना है आपको। फिर अंबिका चरण मजूमदार, लखनऊ पैक्ट आपको मालूम होगा, मुस्लिम लीग के साथ में चर्चा हुई, लखनऊ पैक्ट पेपर में पूछते हैं कहां पर हुआ था ये, तो लखनऊ में हुआ था 1916 के अंदर, है ना। और अंबिका चरण मजूमदार जो है वो यहाँ पे प्रेसिडेंट थे। नाम से सुन के ऐसा लगता है कि कोई महिला होगी, लेकिन ये महिला नहीं थी दोस्तों, पुरुष थे। क्योंकि जो पहली बार कोई महिला अगर आईएनसी की जो प्रेसिडेंट बनी वो बनी थी 1917 के अंदर, कलकत्ता में सेशन हुआ था एनी बेसेंट, ठीक है। तो Annie Besant first women president जो कि आईएनसी की थी। उसके बाद में बात करें पहली भारतीय महिला के बारे में, तो वो सरोजनी नायडू है, वो बनी थी 1925 में कानपुर के अंदर, पहली भारतीय महिला प्रेसिडेंट, ठीक है। अमरेश पूछ रहे सर एओ ह्यूम कौन थे? वो फाउंडर थे पार्टी के। एओ ह्यूम जो थे वो फाउंडर थे, लेकिन प्रेसिडेंट एओ ह्यूम नहीं बने थे, है ना, डब्ल्यू सी बैनर्जी थे फर्स्ट। चलिए, और उसके बाद में जलियांवाला बाग मैसाकर जब हुआ था उस टाइम पे मोतीलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू के जो फादर हैं वो प्रेसिडेंट थे 1919 अमृतसर के अंदर, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट गांधी जी को लेकर है कि गांधी जी जो है वो कब बने थे, तो गांधी जी सिर्फ एक ही बार बने हैं दोस्तों 1924 के अंदर, है ना, ना बेलगांव के अंदर 1924 के अंदर, तो ये भी पेपर के अंदर आता है। ऑलराइट, ध्यान रखिएगा, ये वाला भी इंपॉर्टेंट है, पहली भारतीय महिला। उसके बाद में ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ मोतीलाल नेहरू के अंडर में 1928 में। पूर्ण स्वराज की बात करेंगे, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो लॉन्च किया गया और 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे की घोषणा करी गई उन्नीस सौ उनतीस के अंदर लाहौर के अंदर दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो इस टाइम पे 1930 में हमने सोच लिया था कि हम लोग क्या करेंगे, 26 जनवरी को देश आजाद करवा देंगे। तो गांधी जी को सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट करने के लिए बोल दिया गया, सारे कार्यकर्ता जो है वो तैयार कर दिए गए। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस में जब ये बात हुई तो 30 को हमें आजादी मिल नहीं पाई, इसीलिए 26 जनवरी को फिर बाद में हमने रिपब्लिक डे घोषित किया, क्योंकि उस टाइम पे इंडिपेंडेंस डे नहीं कर पाए थे। तो ये जवाहरलाल नेहरू लाहौर सेशन उन्नीस सौ उनतीस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1931 के अंदर दोस्तों वल्लभ भाई पटेल कराची सेशन के अंदर फंडामेंटल राइट के बारे में बात करी गई, गांधी अरविंद पैक्ट भी हुआ, ठीक है, और सेकंड राउंड टेबल के अंदर गांधी जी एग्री भी हुए। उसके बाद बात करें तो सुभाष चंद्र बोस 1939 त्रिपुरी के अंदर जो है इलेक्ट करे गए थे, लेकिन उन्होंने रिजाइन कर दिया क्योंकि गांधी जी उस टाइम पे सीतारमैया जी को बनाना चाहते थे। ठीक है, फाइनली राजेंद्र प्रसाद को अपॉइंट किया गया। उसके बाद में देश के सबसे यंगेस्ट जो बने प्रेसिडेंट वो अबुल कलाम आजाद 1940 रामगढ़ के अंदर। और लास्ट सेशन जो इंडिपेंडेंस से पहले कांग्रेस का हुआ वो हुआ था कृपलानी साहब यहाँ पे प्रेसिडेंट थे और मेरठ के अंदर हुआ। देश की आजादी के बाद जयपुर के अंदर हुआ जहां पे सीतारमैया जी थे दोस्तों। तो ये 1949 तक का हम 48 तक का हमने कवर कर लिया। उसके बाद तो फिर नेहरू जी बने और उसके बाद में।